हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को subject verb agreement part three बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। और एलेवेंथ नंबर रूल पे हम लोग देखेंगे, यहाँ बताया गया है कि जब हाफ ऑफ का यूज़ हो सेंटेंस में तो उसके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन का यूज़ होता है और उसके बाद प्लूरल वर्ब का यूज़ करना होता है। ठीक है, तो यहाँ देखिए एग्जाम्पल में हाफ ऑफ है, उसके बाद द एप्पल्स है। तो एप्पल्स क्या है, ये प्लूरल काउंटेबल नाउन्स है। ठीक है, तो प्लूरल काउंटेबल नाउन है तो हाफ ऑफ द एप्पल्स, उसके बाद वर्ब क्या होगा तो प्लूरल होगा रूल के अकॉर्डिंग, तो आर हो गया। ठीक है, अगला हमारा एग्जाम्पल है हाफ ऑफ के बाद अगर अनकाउंटेबल नाउन का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इतना आपको ध्यान में रखना होगा कि हाफ ऑफ के बाद सिंगुलर काउंटेबल नाउन जो है वो यूज़ नहीं होता है, सिर्फ प्लूरल काउंटेबल नाउन का यूज़ होगा या फिर अनकाउंटेबल नाउन का यूज़ होगा। तो यहाँ पे कहा गया है कि हाफ ऑफ के बाद जब अनकाउंटेबल नाउन का यूज़ किया जाए तो सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया जाएगा उसके बाद। जैसे half of the oil, oil क्या है, ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके बाद हम लोग जो है वाज, वाज का यूज़ करते हैं, क्योंकि वाज क्या है, सिंगुलर वर्ब है, तो सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना है। तो half of the oil was there, तो इस तरह से ये सेंटेंस बन गया। आगे हम लोग देखते हैं थर्टीन नंबर क्या कह रहा है रूल, तो एवरी या ईच या नो, जब इनका यूज़ सेंटेंस में हो तो उसके बाद एक और चीज़ देखना है, सिंगुलर सब्जेक्ट हो, उसके बाद क्या हो, सिंगुलर सब्जेक्ट हो, और फिर उसके बाद एंड हो, और उसके बाद फिर से एवरी ईच या नो का यूज़ किया गया हो और फिर सिंगुलर सब्जेक्ट का यूज़ हो। मतलब ये हुआ कि एंड से अगर दो सिंगुलर सब्जेक्ट को जोड़ा जाता है और उस दोनों सिंगुलर सब्जेक्ट के पहले एवरी ईच या नो का यूज़ किया जाए तो हम लोग वर्ब जो यूज़ करेंगे वो सिंगुलर यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पे दिया गया है no boy and no girl, यहाँ पे देखिए बॉय और गर्ल ये क्या है, दोनों सिंगुलर सब्जेक्ट है और इसको नो के साथ लिखा गया है और एंड से जोड़ दिया गया है, जो कि रूल में बतलाया गया है, नो के साथ लिखा गया है सिंगुलर सब्जेक्ट को और एंड से जोड़ दिया गया है। तो इसलिए जो इसके बाद वर्ब आया है वो हैज़ आया है और हैज़ सिंगुलर है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि इनके बाद सिंगुलर वर्ब का यूज़ होता है। जैसे अगला एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है each boy and each girl, तो ईच गर्ल और ईच बॉय जो है सिंगुलर सब्जेक्ट को क्या किया गया है, एंड से जोड़ा गया है, तो इसके बाद हैज़ का यूज़ किया गया क्योंकि हैज़ सिंगुलर वर्ब है। आगे हम लोग देखेंगे अगला रूल, इसमें बताया गया है कि जब सेंटेंस में मोस्ट हो या मोस्ट ऑफ हो, ठीक है, और उसके बाद क्या हो तो काउंटेबल नाउन का यूज़ किया गया हो तो वो हमेशा प्लूरल होगा, ठीक है, और उसके बाद वर्ब क्या होगा वो प्लूरल यूज़ होगा। जैसे मोस्ट ऑफ के बाद यूज़ किया गया द स्टूडेंट्स, द स्टूडेंट्स क्या है, ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है। अब इसके बाद क्या करना है, हमें प्लूरल वर्ब का यूज़ करना है, तो आर क्या है, ये प्लूरल वर्ब हो गया, तो सेंटेंस बन गया most of the students are reading.
आगे हम लोग देखेंगे अगला रूल क्या कह रहा है कि मोस्ट या मोस्ट ऑफ के बाद अनकाउंटेबल नाउन होगा तो हम लोगों को सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना है उसके बाद। जैसे मोस्ट ऑफ एग्जाम्पल में देख लीजिए, मोस्ट ऑफ के बाद द साल्ट, साल्ट क्या है, ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, सिंगुलर वर्ब का यूज़ करते हैं, तो इज सिंगुलर है और इस तरह से बन गया most of the salt is dirty. अब अगला है हमारे पास मोस्ट ऑफ के बाद द मनी का यूज़ किया गया जो कि क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके बाद भी हम लोग सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे, तो most of the money was lost, तो वॉज क्या है, सिंगुलर वर्ब है। इस तरह से ये वीडियो खत्म होता है।